प्रणाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, अपनी सेहत का खास ध्यान रखें व अपने जीवन में नई नई जानकारियाँ हासिल करते रहिए। आइए आज हम जान लेते हैं कि पुराणों में Shree Krishna Janmashtmi के त्यौहार और व्रत का क्या महात्म्य बताया गया है और इस दिन को हमें कैसे मनाना चाहिए। Shree Krishna Janmashtmi व्रत की विधि तथा फल के विषय में भी आज हम चर्चा कर लेते हैं। परंतु उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी दबा दें ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, संपूर्ण भारत में भाद्रपद मास में कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण का जन्म बड़ी धूमधाम और श्रद्धा से मनाया जाता है। इस दिन लोग उपवास रखते हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि श्री हरि के अवतरण काल में अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। Janmashtmi के अवसर पर मंदिरों को विशेष रूप से सजाया जाता है और भगवान श्री कृष्ण से संबंधित बहुत सी झांकियां भी निकाली जाती हैं। इस दिन भगवान श्री कृष्ण की जन्मभूमि मथुरा में तो विशेष आयोजन होते हैं और मथुरा की तो शान ही निराली होती है। महाराष्ट्र में संध्या के समय मटकी फोड़ने की प्रतियोगिता आयोजित की जाती है और यह प्रतियोगिता और जन्मोत्सव को मनाने का यह प्रचलन काफ़ी प्रसिद्ध है। इस दिन श्री कृष्ण ने rohini nakshatra में अर्धरात्रि को मथुरा में mata Devki की कोख से जन्म लिया था और फिर पापी कंस और उसके दुष्ट असुर साथियों का संहार किया था और भक्तों की रक्षा करके उनका उद्धार किया था। Shree Brahmvaivrat Purana में सावित्री द्वारा पूछने पर धर्मराज ने बताया कि भारतवर्ष में रहने वाला जो भी प्राणी Shree Krishna Janmashtmi का व्रत करता है वह सौ जन्मों के पापों से मुक्त हो जाता है। वह दीर्घ काल तक वैकुंठ लोक में आनंद भोगता है और फिर उत्तम योनि में जन्म लेने पर भगवान श्री कृष्ण के प्रति उसमें बहुत ही प्रेम और भक्ति उत्पन्न हो जाती है। Shree Padm Purana के अनुसार जो कोई भी मनुष्य इस व्रत को करता है वह इस लोक में अतुल ऐश्वर्य की प्राप्ति करता है और इस जन्म में जो उसका अभीष्ट होता है, यानी जो उसको बहुत ज़्यादा प्रिय होता है, जिसकी उसे बहुत ज़्यादा इच्छा होती है, चाहत होती है, उसे भी वह प्राप्त कर लेता है।
Shree Vishnu Rhasya में लिखा है कि भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को rohini nakshatra में व्रत करने से उसका महान फल मिलता है। यदि उस दिन बुधवार हो तो उसके विशेष फल का तो क्या ही कहना। यदि ऐसी अष्टमी नवमी के साथ संयुक्त हो जाए, मतलब एक ही दिन नवमी भी हो और अष्टमी भी हो, तो कोटि कुलों यानी करोड़ों कुलों को मुक्ति देने वाली होती है। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि जो व्यक्ति Janmashtmi के व्रत को विधि विधान के अनुसार करता है उसके पाप स्वतः ही नष्ट हो जाते हैं और उसे मृत्यु के उपरांत वैकुंठ लोक में स्थान मिलता है। यही बात शास्त्रों में भी कही गई है। आइए अब जान लेते हैं Shree Krishna Janmashtmi व्रत की पूजन विधि और विधान के बारे में। यह व्रत भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को Shree Krishna Janmashtmi के रूप में मनाया जाता है। यह तो आपको पता ही चल गया है। इस दिन प्रातःकाल दैनिक नित्य कर्मों, स्नान आदि से निवृत्त होकर आपको यह संकल्प लेना चाहिए कि मैं श्री कृष्ण भगवान की प्रीति यानी प्रेम के लिए और अपने सारे पापों के शमन के लिए यानी सारे पापों से मुक्ति के लिए प्रसन्नतापूर्वक Janmashtmi के दिन उपवास यानी व्रत रख रही हूँ या रख रहा हूँ। अर्धरात्रि में पूजन करने के पश्चात दूसरे दिन भोजन करूँगा या करूँगी। व्रत को इस दिन यम नियमों के पालन करते हुए निर्जल व्रत रखना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको यम नियमों के बारे में जानकारी नहीं है तो मैं उस पर अलग से वीडियो बना दूंगी। व्रत के दिन घरों और मंदिरों में भगवान श्री कृष्ण के भजन, कीर्तन, उनकी लीलाओं के दर्शन करने चाहिए। संध्या के समय भगवान के लिए झूला बनाकर श्री कृष्ण को उसमें झुलाना चाहिए। आरती के बाद दही, माखन, पंजीरी व उसमें मिले हुए सूखे मेवे का मिला प्रसाद भोग लगाकर भक्तों में बांटना चाहिए। दूसरे दिन ब्राह्मणों को प्रेम से भोजन कराकर स्वयं भी भोजन ग्रहण करना चाहिए। साथ में दान दक्षिणा की पूरी रस्म को भी पूरा करें ताकि व्रत पूरा हो जाए। और व्रत के दौरान अगर कोई गलती हो गई हो तो उसके लिए भगवान से माफ़ी मांग लें। दोस्तों, Shree Krishna Janmashtmi व्रत की पौराणिक कथा सुनने के लिए मेरा अगला वीडियो अवश्य देखें। जय श्री कृष्ण।
दोस्तों, अगर आपको अन्य व्रतों की विधि और कथा से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके मेरा हौसला भी बढ़ा दें। साथ ही मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी नई वीडियो में। Bye, take care.